Hello friends, welcome to ruby's home studio. आज मैं आपसे बहुत अच्छा पैक होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। विंटर्स के लिए यह बहुत अच्छी रेमेडी है। हमें इसके लिए sabundana लेना है। एक छोटे से बोल में आप four to five tablespoon साबूदाने के ले लीजिए। sabundana हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। साबूदाने से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा नरिश होती है। इवन आपके स्किन की ड्राइनेस जाती है, आपके स्किन में स्मूथनेस आती है, एक शाइनी लुक आएगा आपके स्किन में और एक ग्लोनेस अलग से दिखाई देगी। विंटर्स के लिए हमें ये बहुत अच्छी रेमेडी है, आप यूज़ करें ज़रूर और मुझे इसका रिव्यू दीजिए प्लीज़ फ्रेंड। फर्स्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप ऐसे रेमेडीज़ देखने के लिए। बट ये रेमेडी बहुत अच्छी रेमेडी है, मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप मुझे इसका रिव्यू ज़रूर देना, ये बहुत अच्छी है आपके स्किन के लिए, स्पेशली विंटर के लिए। इसके लिए हमें एक ऐसा बड़ा सा बोल ले लीजिए, ऐसे टू कप वाटर लीजिए। सॉरी, मुझसे एक, एक क्लिप डिलीट हो गई थी, इसलिए मैंने आपको यहाँ मेंशन कर दे रही हूँ। इसे प्लीज़ आप इसके अंदर फिर sabundana डालिए। प्लीज़ प्लीज़ आप लोग भूलिए मत, इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे रख के पकाना है, लेकिन प्लीज़ आप लोग उसे रख के भूलिए मत। मैं सिर्फ टू से फाइव मिनट में अपने कुछ बिज़ी होने की वजह से मुझसे ये जल गया था। तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट इसके क्लिप में मेरा बोल चेंज है, तो उससे जल गया था। तो प्लीज़ इसे भूलेगा मत, कि आप लोग स्टोव पे रख के आप प्लीज़ देखते रहिए और इसे आहिस्ता आहिस्ता से आप स्लो फ्लेम पे आप उसको हिलाते रहना है। आपको एटलीस्ट वन आवर लग जाएगा ये पूरा जूस बनाने के लिए पूरा। तो प्लीज़ आप इसे अच्छे से हिलाते रहना और इसको पूरा कम्प्लीटली डिज़ोल्व होने देना। अगर थोड़ा डिज़ोल्व नहीं भी हुआ तो परवाह नहीं है, अगर आप ज़्यादा डिज़ोल्व करने की कोशिश करेंगे तो ये जल जाएगा। आप ऐसे ही बना सकते हैं, आप लगा सकते हैं। ये हमारे स्किन को बहुत नरिश करेगा, स्पेशली हमारे विंटर के लिए तो ये बहुत अच्छी रेमेडी है। आप लोग ट्राई करना। इसके आपको मैं थ्री रेमेडीज़ बताऊंगी, इससे ये बहुत अच्छे से काम करेगी आपके स्किन पे, आपके हेयर पे। चलिए हम रेमेडी की तरफ बढ़ते हैं। बट ये आप प्लीज़ आप लोग ये एक बार ट्राई करें और मुझे इसका रिव्यू ज़रूर देना। आप अपने स्किन में अगर ड्राइनेस हटाना चाहते हैं तो आप ये रेमेडी यूज़ करिए। इसके लिए हमें चाहिए रोज़शिप ऑयल और सैफरॉन चाहिए। ये तो मेरे विंटर के लिए ये मेरे बहुत फेवरेट प्रोडक्ट्स है जो मैं कभी भी यूज़ करती हूँ। ये, ये इंग्रेडिएंट्स तो आपके स्किन केयर में रहना चाहिए विंटर में, स्पेशली ये rosehip oil blended raw beauty का है जो मैं यूज़ करती हूँ। ये सैफरॉन असली वाला है जो मैंने एग्जीबिशन से लिया था।
कुछ इस तरह का होगा ये पल्प। थोड़ा ज़्यादा थिक नहीं करिए, अगर ज़्यादा ठंडा करने के लिए अगर आप इसे रख देंगे तो ये बहुत थिक होगा। एक नॉर्मल टेम्परेचर में इसे ले लेना, हमें यूज़ कर लेना है। तो आप बिल्कुल ठंडा होने भी मत छोड़िए, सिर्फ लाइट वार्म। देखिए ये एक अलग से बोल में मैंने इसे शिफ्ट कर दिया है। अच्छे से मिक्स करिए। ये हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा नरिश करता है। फ्रेंड्स, आप लोग प्लीज़ यूज़ करिए। इवन अगर आप ये नॉर्मली अगर आप इस एक अपने फेस वॉश की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको इसकी भी रेमेडी बताऊंगी। आप अभी के लिए तो हम आइस क्यूब बनाएंगे। ये आइस क्यूब आपके स्किन के डार्क स्पॉट्स, आपके डार्क सर्कल्स, आपकी ड्राइनेस, आपके पिंपल्स कम करेगा। आपके स्किन में अगर डलनेस है तो डलनेस को हटाएगा। ऐसे four to four to five tablespoon हमें हमें इसका पल्प लेना है। डेली आपके रूटीन में विंटर में ये लीजिए आप, प्लीज़ स्किन के रूटीन में आप लीजिए और आप मुझे बोलेंगे बाद में आपकी स्किन की डलनेस जाएगी। Ten twenty to fifteen drops हमें रोज़शिप ऑयल के चाहिए इसके अंदर, और सैफरॉन के टेन स्ट्रेन्स तो हमें चाहिए इसके अंदर। इसे जब डालेंगे आप तो अच्छे से मिक्स करिए। रोज़शिप ऑयल आपके स्किन की ड्राइनेस, आपके स्किन में सबसे ज़्यादा ग्लो और ब्राइटनिंग का सबसे ज़्यादा इफेक्ट आपका रोश आप रोज़शिप ऑयल आपको देगा। आप अगर सिंगल भी अगर आपके फेस के लिए यूज़ कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है आपके फेस के लिए। मैं तो डेली यूज़ करती हूँ, विंटर हो या समर हो, मेरा वो रोज़ का है। आप प्लीज़ ऐसे क्यूब्स बनाइए, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप ऐसे क्यूब्स बना के आप अच्छे से इन लोग को फ्रीज़ कर लीजिए। डेली आप एक क्यूब अपने स्किन के रूटीन में लीजिए, स्पेशली विंटर में लीजिए। आपके विंटर में आपके स्किन बहुत ज़्यादा डल और ड्राई हो जाती है, बट आप ये यूज़ करने से आपकी स्किन बहुत अच्छी होगी। बट आप जब ये यूज़ करेंगे तो आप जब थोड़ी देर के लिए अपने स्किन पे रख लीजिए, ये जब पूरा मेल्ट हो जाएगा आइस क्यूब, उसके बाद आप थोड़ी देर के लिए रखें। बाद में फाइव मिनट्स के बाद एक स्लो मोशन में आप अच्छे से मसाज करिए। मसाज करके गर्म पानी से, वार्म वाटर से अपने स्किन को धोइए। उसके बाद कोई मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लीजिए, इसके अच्छे से फ्रीज़ कर लीजिए। सैफ़्रॉन तो अपने स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, वाइटनिंग और ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट के लिए, स्किन पे डार्क स्पॉट्स के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। मैं आपको सैफ़्रॉन का फेस वॉश बताऊंगी, आप वो भी यूज़ करना विंटर के लिए। बट आप अब ये क्यूब्स मैं विंटर में डेली यूज़ करती हूँ। मेरे स्किन में हमेशा मेरी स्किन मॉइस्चर रहती है, क्योंकि ये रेमेडी बहुत अच्छी रेमेडी है। आप लोग प्लीज़ ट्राई करना।
ये इवन मैं अपने इसका जो पल्प रहता है, मैं नॉर्मली भी अपने स्किन पे लगा के मसाज करती हूँ। टू से three times back to back अपने फेस पे लगाती हूँ उसे मैं। फोर टू फाइव लेयर्स लगा लेयर्स लगा के मैं इसे अपने फेस को वॉश करती हूँ तो भी मुझे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट मिलता है। बट कभी वैसा नहीं हुआ तो ऐसा यूज़ करती हूँ, लेकिन मैं ये अपने रूटीन में लेती हूँ विंटर में। अब हम चलिए हम अब बनाते हैं हेयर पैक, जिसके हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई और डल है। विंटर में स्पेशली अगर किसी के हेयर केरेटिन करे हुए है या कुछ डैमेज हेयर है, उनके लिए ये बहुत अच्छा है। Four five to four tablespoon बड़े वाले हमें एक बोल में sabundana का पल्प या जूस ले लेना है। उसके अंदर हमें टू टीस्पून घी डालना है। घी आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। इफ़ अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई है, आप रात में सिर्फ अपने बालों को घी लगा के सुबह उठ के वॉश करिए, आपके आपके बाल में से पूरी डलनेस चले जाएगी। मैं इसमें अंडा यूज़ कर रही हूँ, सिर्फ हमें अंडे की वाइट लेना है। मैं यहाँ पे असली मुर्गी का अंडा यूज़ कर रही हूँ, वो असली अंडा हम लोग के पास सर्दियों में यही यूज़ करते हैं। मेरे पास वो अंडा नहीं था तो मैंने ये यूज़ किया है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसके सिर्फ वाइट आप इसमें डालिए और अच्छे से मिक्स करिए। अच्छे से मिक्स करके एक एक अपने स्ट्रेन को अच्छे से इमल्सिफिकेशन करते हुए अपने हेयर्स पे लगाइए और टू आवर्स के लिए अपने बाल पर रहने दीजिए, टू से थ्री आवर्स के लिए। फिर उसके बाद वॉश करिए। फिर मुझे प्लीज़ रिव्यू देना, आपके बाल में से पूरी ड्राइनेस चले जाएगी, आपके बाल में सॉफ्टनेस आएगी। अगर आपका बहुत अच्छा आप, आप स्मूथनिंग इफेक्ट चाहते हैं तो वीक में टू से थ्री टाइम्स आप उसे यूज़ करिए, लेकिन आप प्लीज़ इसे सिर्फ ड्राई हेयर्स पे यूज़ करिए। अब हम बनाते हैं शीट मास्क। हमें लेना है two four to five spoon teaspoon एक बोल में ले लीजिए इसका जूस। इसमें हम रोज़शिप ऑयल मिलाएंगे। रोज़शिप ऑयल आपके स्किन को मॉइस्चर करता है। आप इसे अच्छे से मिक्स करिए। इसमें एक शीट मास्क डालिए। मैंने अच्छे से मिक्स करिए। मैंने प्लेन वाले यूज़ किया है, ये मैंने फ़्लिपकार्ट से बाई किया है। ये मैं अपनी नॉर्मली मैं आपको पूरे होममेड शीट मास्क की रेसिपीज़ दिखाऊंगी जो मैं विंटर में यूज़ करती हूँ। मैं वन वीक चैलेंज करती हूँ अपने पर और मेरी स्किन बहुत ज़्यादा हाइड्रेट रहती है। आप इसे डालिए, लेकिन इसे डालने के लिए आपको इसको ऐसे ही छोड़ देना पड़ता है, ये जल्दी डिज़ोल्व नहीं होता। अगर आप इंस्टेंटली चाहते हो, अगर एक पानी के ग्लास में इसे छोड़ दीजिए या किसी में पानी में डिज़ोल्व करे बाद में इसमें डालिए, डाल के आप यूज़ करिए। मैं तो इसी में ही छोड़ दी थी, मेरे पास टाइम था। फिर अपने फेस पे लगाइए और थोड़ी देर के बाद अपने स्किन को अच्छे से गर्म पानी से वॉश कर लिए या सिर्फ टॉवल से गर्म पानी में टॉवल डाल के।